Hey everyone, अस्सलामुअलैकुम। तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। शोएब का वीडियो आया है और एक और डे उनका शिमला में, और जिस तरह उन्होंने अपना व्लॉग कैप्चर किया है तो बड़ा ज़बरदस्त मुझे लगा इनका व्लॉग। और कुछ चीज़ें हैं जो मैं यहाँ पर बोलना चाहती हूँ related to their vlogs. Shoaib पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो रहे होते हैं दीपिका को लेकर कि जो शोएब है वो दीपिका को लाइक डोर मैट यूज़ करता है और दीपिका को वैल्यू नहीं करता या दीपिका को वो एक वैल्यू नहीं देता जो दीपिका डिज़र्व करती है। इस तरह की बातें ना आए दिन हम सुन रहे होते हैं और कभी कभार हमें भी लगता है यस ये जो इग्नोरेंस है ये एक फैक्टर रहा है। लेकिन आज का जो व्लॉग है माशाल्लाह व्लॉग वाज वेरी गुड और बहुत अच्छा था। और सबसे अच्छी बात जो मुझे इस व्लॉग की लगी है वो करूं या जो चीज़ें थोड़ी कंट्रोवर्शियल लगी है वो करूं, पहले अच्छी बातें कर लेती हूँ। तो इस व्लॉग की जो अच्छी बात थी वो ये थी कि इसमें as a family Shoaib, Deepika, Ruhan ये तीनों बहुत ज़्यादा खुश और अपनी लाइफ को एंजॉय करते नज़र आए। साथ में जो एक ज़बरदस्त बात रही इस व्लॉग की कि थ्रू आउट the trip और शूट जितना इन्होंने हमारे साथ शेयर किया, इनको नंबर ऑफ़ फैंस जो हैं वहाँ पर मिले और इनके साथ सेल्फी ली और इनका जो एक स्टारडम है वो यहाँ से क्लियर होता है। बहुत सारे लोग शोएब दीपिका दोनों के फैंस हैं और मैंने देखा बाज़ जगह पर शोएब जो है वो आगे निकल ली है अपने बेटे को लेकर और लोग जो है वो दीपिका के साथ सेल्फी ले रहे हैं। बट यहाँ पर एक चीज़ जो मैटर करती है वो ये है कि इतनी शदीद ट्रॉलिंग हो रही होती है आए दिन, इतना शदीद ये कंट्रोवर्शियल किए जा रहे होते हैं, लेकिन डिस्पाइट that जो लोग हैं, जो फैंस हैं, वो फिर भी इनको एक रिस्पेक्ट भी देते हैं और ये भी अपने फैंस को वैल्यू करते हैं। ये हम्बल हैं उनकी तरफ, उनके साथ कोई एटीट्यूड नहीं दिखाना और एक बहुत अच्छे तरीके से अपने फैंस को रिस्पॉन्ड करना, तो ये भी बड़ा काउंट करता है। साथ इनके जो इनका एक पूरा क्रू कह लें, कौन है मैं ज़्यादातर लोगों को नहीं जानती, एक जो इनके धर्म दादा हैं कौन है उनको बाय फेस जानती हूँ, बाकी शायद वो हैं जिनको लोग यहाँ जंगू मंगू या चंगू मंगू कुछ कह रहे होते हैं, I don't know. वैसे शोएब जो है वो ख़ुद दीपिका को मैडम कहकर इंट्रोड्यूस करा रहे होते हैं। मींस जब ये अपने स्टाफ या जो भी है उसके साथ बात कर रहे होते हैं तो कहते हैं मैडम तो आपकी ये कह रही हैं, आपकी मैडम का तो ये ख्याल है, तो जनाब मैडम ये इस तरह हो गए हैं मशहूर। खैर जनाब आगे चलते हैं। तो बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा खुश, बहुत ज़्यादा हैप्पी, बहुत ज़्यादा एक इस शिमला में आकर उस बच्चे के अंदर बहुत निखार आया है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव जो एक साइड है ना वो इस Shimla trip की ये रही है। साथ ही साथ जो रूहान है जिसके के चलने को लेकर, बोलने को लेकर इतना ज़्यादा लोग ओवर कंसर्न थे, इतने ज़्यादा लोग क्वेश्चन कर रहे होते थे, माशाअल्लाह बच्चे ने चलना भी स्टार्ट कर दिया हाथ पकड़ के अपने पेरेंट्स का, वो चल भी रहा है और कितना माशाअल्लाह वो क्यूट मोमेंट है, कितना अच्छा लग रहा है कि रूहान अपने पेरेंट्स के साथ है। ये वाली चीज़ ना मुझे तो भाई बहुत अच्छी लगी, देखकर दिल भी खुश हुआ। साथ कल के व्लॉग में Ruhan ने मम्मा पुकारा था और आज के व्लॉग में Ruhan ने जो है वो पापा कहना भी सीख लिया। तो अम्मी अब्बू का कोई सीन नहीं है। मतलब जो लोग कहते हैं कि यहाँ पर शोएब और दीपिका अम्मी अब्बू बोल बोल कर थक गए, लेकिन जो मम्मा पापा है वो Ruhan ने एक अपनी जानिब से अडॉप्ट किया और वो अपने माँ और अपने बाप को इन नामों से कॉल कर रहा है। तो बड़ा अच्छा लग रहा है जब बच्चा पहली पहली बार बोलना सीखता है, कुछ एक टूटे फूटे लफ्ज़ बोलता है, साथ साथ जब वॉक करना शुरू करता है, जो उसकी एक फ़र्स्ट वॉक समझ ले होती, तो ये तमाम तर चीज़ें देखकर बहुत अच्छा लग रहा होता है। और मुझे लगता है बच्चा इज़ माशाअल्लाह परफेक्टली ओके और कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। टाइम के साथ चलना भी सीख रहा है, बोलना भी सीख रहा है, माशाअल्लाह हेल्दी फिट फाट बच्चा है। अल्लाह उसको शाद आबाद रखे, हम सबके बच्चों को रखे। खैर जी आगे चलते हैं। यहाँ से जो शोएब का पूरा ट्रिप रहा, वो जो शिमला का माहौल है माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत ज़बरदस्त। यहाँ पर जो दीपिका हैं उन्होंने कुछ एक चंद एक वहाँ के जो एक पर्टिकुलर चीज़ें होती हैं, लाइक कुछ कैप्स ख़रीदी और वो अपने सर पर रख रख कर देख रही थी, साथ Ruhan के सर पर भी रखी और अपने जनाब के लिए कहा कि आप भी रख लो लेकिन आपके तो बाल ख़राब हो जाएंगे। अपने क्रू से भी पूछा बट वो तमाम तर चीज़ें यहाँ चलती रहीं। साथ साथ अगर मैं कहूँ तो जो दीपिका आई हैं यहाँ पर, तो मैं ये सोचती हूँ दीपिका कि जो आपने अपना ब्रांड लॉन्च किया है label dki के नाम से और डेली पहनावा जिसका आपने 5-5 हज़ार का रख लिया है, मतलब आपकी जो करेंसी है जिस कंट्री में आप रहते हो इंडिया, वहाँ के हिसाब से ये बहुत ज़्यादा है। तो आप अपना डेली पहनावा जो है उसमें से एक एक ख़ुद वेयर क्यों नहीं कर रही? जब आप ख़ुद वेयर नहीं कर सकते और आप उसमें ख़ुद कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं ना कि जो देखने वाले हैं या जो आपका ब्रांड लॉन्च होने के बाद यहाँ क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं लोग, वो उन तमाम तर चीज़ों की तरफ जाएंगे या फिर वो उन तमाम तर चीज़ों को बहुत ईजी होकर आपसे ख़रीदेंगे। मेरे ख़याल में आपने बहुत जल्दबाजी कर दी अपना ब्रांड लॉन्च करने में, आपको थोड़ा सा और रिसर्च करना चाहिए था। लाइकवाइज इंडिया जो है वहाँ पर हर तरह के लोग हैं और मोस्टली वहाँ पर जो लोग हैं वो इतनी फुल स्लीव्स नहीं पहन रहे होते, क्वार्टर कह लो, विदाउट स्लीव या थोड़ी मिनी स्लीव्स भी पहनते हैं। तो कुछ उस ऑडियंस को आपने अपने या उस जो आपका एक पर्टिकुलर लॉट है उसको आपने टारगेट करके अपने ड्रेस क्यों नहीं डिज़ाइन किए? कुछ इस तरह की चीज़ें भी आपको इन एडिशन लेकर आनी चाहिए थी। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ को लेकर बहुत हैरान हूँ दीपिका कि जब आप अपना डेली पहनावा में से एक पहनावा पहनकर ख़ुद इस ट्रिप पर नहीं है तो how can you expect कि लोग आपसे वो पहनावा जो है वो परचेज़ करें और जो भी क्रिटिसिज्म आप झेल रही हैं वो ऑल ऑफ सडन आकर रुक जाए। ये वाली बात मुझे यहाँ पर करना थी। दूसरे यहाँ पर दीपिका ने कुछ शॉल्स वगैरह ली, फिर एक पॉइंट पर दीपिका बैठती हैं और वहाँ पर इनका जो क्रू है वो भी थोड़ी सांस लेता है। वहाँ पर इन लोगों ने समोसा, चाय, ये तमाम तर चीज़ें ऑर्डर की और जनाब दीपिका सेठ के स्कूल टाइम याद आ गया, बहुत लिमिटेड पैसा मिलता था, 10 रुपये थे तो 10 रुपये ही मिला करते थे और उसमें ही आपको अपनी तमाम तर जो भी एक आपके लंच टाइम की वो लेना पड़ती थी। तो स्कूल मेमोरीज़ को याद किया गया। वहीं बैठे जो इनके स्टाफ में से एक मेंबर था उसने भी कहा कि भाई वो तो पापा के पैसे चुरा लेता था। तो शोएब सेठ के अब जो पापा हैं वो सुन रहे होंगे और अंकल जी आपके पैसे ये चुरा लिया करता था, घर में किसे पता था? उसने कहा बड़ी बहन को। तो शोएब सेठ के वो भी बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो बहन पर डाल दिया करता था, मतलब सबा का साथ दिया करता था। तो यहाँ पर दीपिका ने कहा कि पोल खुल गई, यानी जो सबा है उसको एक्सप्लॉइट करते थे शोएब, ऐसी बात नहीं है। बट शोएब सेठ कि कोई ऐसी चोरी वोरी नहीं, लेकिन यस अगर कोई बात मनमाना होती थी तो मम्मी पापा से कह दिया जाता था कि जो सबा है ना वो ये काम कह रही है, अम्मी अब्बू से कह दिया जाता था। तो इस तरह जो बहन है वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रही, शोएब की लाइफ में भी उसका एक अमल दखल रहा। और इस तरह से शोएब ने कहा कि इसी तरह से जो भाई बहन का रिश्ता है वो चल रहा होता है। मतलब इस टाइम भी जो शोएब दीपिका हैं उन्होंने सबा को याद रखा और अपने इस इवेंट पर जब वो एक लोग कह रहे थे कि दीपिका अपनी लाइफ जी रही है, खुलकर एंजॉय कर रही है, इस टाइम पर भी सबा को याद रखना बड़ी बात है। लोग यहाँ पर डिस्कशन में बातें कर रहे होते हैं, इवन हमें भी कभी कभार लग रहा होता है कि कहीं ना कहीं जो बहन भाई हैं या भाई भाभी हैं उनमें कुछ ना कुछ जेलसी फैक्टर जो है वो चल रहा होता है। अच्छा, यहाँ पर दीपिका ने कहा कि सबा के सर जो भी गलत काम होते थे या जो भी कुछ इस तरह के फैसले होते थे वो असल में शोएब के होते थे। तो कहीं यहाँ पर सनी से शादी का भी तो मामला नहीं है, क्योंकि saba sunny ने अपनी लव स्टोरी चला दी है जब से ये लोग शिमला गए हैं। और लोग गॉसिप कर रहे हैं कि इसका एक रीज़न ये भी है भाई कि जो saba sunny है ना, ज़्यादातर तवज्जो जो है लोगों की अटेंशन वो उनकी तरफ रहे और जो शोएब दीपिका के व्लॉग्स हैं वो वायरल ना हो सके। तो शोएब दीपिका ने भी एक हल्की सी थपकी लगा दी अपनी नटखट सी बहन और ननद को दीपिका ने। तो ये वाला कोई सीन है। खैर जनाब, यहाँ से इनका व्लॉग चलता रहा, बच्चा बहुत इंजॉय कर रहा था, इवन बच्चा बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो गया है और बहुत ज़्यादा एक चीज़ें जो है ना उसको जल्दी जल्दी पिक कर रहा है। जिस तरह एक हाथों में ग्लव्स पहनाए और जिस तरह बहला फुसला कर बच्चों के साथ मामलात करते हैं, शोएब दीपिका ने ये वाली चीज़ की। यहाँ पर एक और चीज़ नोटिस करने वाली है, लोग बोल रहे होते हैं कि जो दीपिका और Ruhan है उसका जो शोएब है वो बहुत ज़्यादा केयर नहीं करता या फिर एकदम कैमरा के लिए बच्चे को उठाता है, ये है वो है। लेकिन क्या है कि इस ट्रिप पर हमें नज़र आया कि जब आप पेरेंट्स बन जाते हैं तो आपकी प्रायोरिटीज़ डिफरेंट हो जाती हैं। यहाँ पर शोएब ने पूरा एक टाइम भी दिया Ruhan को, Ruhan के साथ खेला भी, Ruhan को लेकर हॉर्स राइडिंग की। ये तमाम तर चीज़ें बहुत एक ऑब्वियस हैं, बहुत एक क्लियर है कि ये सब कुछ फेक नहीं है। वो सीरियसली बल्कि लिटरली बहुत ज़्यादा खुश हैं और माशाअल्लाह से एक उनका ट्रिप बड़ा ज़बरदस्त रहा। यहाँ स्टार्ट में शोएब ने अपनी जो एक दीगर ऑडियंस है अपार्ट फ्रॉम मुस्लिम, उनको भी एक सैल्यूटेशन जो है वो पेश किया, क्योंकि शोएब पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है कि जो शोएब है उसने यहाँ पर मौजूद एक जो एंशिएंट या ओल्ड टेम्पल है जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा फेम रखता है और जो इनकी हिंदू ऑडियंस है वो उसे देखना चाहते हैं, तो उसको क्यों नहीं कैप्चर किया। तो मुझे लगता है उसको इफ़ेक्ट को थोड़ा सा लाइटन करने के लिए शोएब ने आज स्टार्ट में जो इस तरह से सैल्यूटेशन दिया, ये वाली कोई चीज़ हो सकती है। बट मैं सोच रही हूँ कि हो सकता है कमिंग डेज़ में शोएब जो है वो टेम्पल को भी विज़िट करवा दें। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ऑल ऑफ सडन शोएब आकर ये काम नहीं कर सकते, अदरवाइज़ यहाँ ये इम्पैक्ट जाएगा कि शोएब को reactionvideos इन्फ्लुएंस करते हैं। That's the reason मुझे लग रहा है वो थोड़ा टाइम ले रहे हैं और हो सकता है आने वाले वीडियोज़ में जो टेम्पल है वो उसका भी विज़िट करवा दें और इस तरह जो उनके दीगर एक फॉलोअर्स हैं on YouTube, on social media जो कि डिफरेंट रिलीजन से हैं, तो उनकी भी थोड़ी सी एक होता है ना खुशी का ख्याल करते हुए उस प्लेस को विज़िट करा दिया। हो सकता है वो शोएब के कैमरा से इन तमाम तर चीज़ों को देखना चाह रहे हों, let's see. लेकिन ऑन गुड नोट ये कहना चाहूँगी कि व्लॉग बड़ा ज़बरदस्त था और वाक़ियतन एक मेमोरी है, गुड मेमोरी शोएब दीपिका के लिए, इवन रूहान के लिए। यहाँ पर उसने मम्मा पापा बोलना और साथ चलना जो है वो भी सीखा है। और इस तरह जो लोग बच्चे को भी ट्रॉल कर रहे होते हैं, अजीब अजीब बेवकूफ़ाना बातें कर रहे होते हैं कुछ लोग, तो उनकी भी तसल्ली हो गई होगी। ओवरऑल जो व्लॉग था वो अच्छा रहा, देखने में मज़ा आया और बोरियत नहीं हुई, तो ये सबसे अच्छी बात है। और इनके फैंस और इनका जो एक स्टारडम है वो अपनी जगह एग्जिस्ट करता है। लोग जिस तरह मिल रहे थे, लोग जिस तरह सेल्फी ले रहे थे, जाहिर सी बात है 12-13 मिनट की वीडियो में अब वो पूरे दिन की रूटीन को कंपाइल अप करके जहाँ पर उन्हें लगता है कि दिखाना चाहिए वो उन्होंने दिखाई। साथ साथ दीपिका ने कुछ शॉल्स और इस तरह की चीज़ें जो है वो परचेज़ की। जाहिर सी बात है यहाँ से जाएंगे तो वापसी पर सबा के लिए, अपनी अम्मी के लिए, अपनी सासू माँ के लिए दीपिका गिफ्ट तो लेकर जाएगी। साथ साथ कौन है, रिज़ा है, रेहान है, मतलब इन तमाम के लिए। तो ओवरऑल जो व्लॉग है मुझे बहुत मज़ा आया देखने में, बोरियत नहीं हुई, अच्छा लगा। गुड लक, अल्लाह हाफिज़।